इस साल बढ़ेगी इन राशियों की इनकम। बॉस को पसंद आ रहा है आपका काम। नया साल शुरू हो चुका है और हम सभी उम्मीद कर रहे हैं कि हमें जीवन के सभी क्षेत्रों में अनुकूल परिणाम प्राप्त हों। कहना गलत नहीं होगा कि हर एक व्यक्ति के लिए करियर का क्षेत्र या स्थान सबसे महत्वपूर्ण होता है। यह हमारे जीवन का सबसे खास और महत्वपूर्ण हिस्सा होता है। जीवन की सही दिशा निर्धारित करने में करियर का सबसे बड़ा योगदान होता है। आपकी राशि के लिहाज से वर्ष 2024 में करियर किस करवट बैठेगा? अगर आप भी इस सवाल का जवाब जानना चाहते हैं तो आप एकदम सही जगह पर आए हैं, क्योंकि एस्ट्रोसेज के इस खास वीडियो में हम इसी विषय पर जानकारी हासिल करेंगे। बात करें ज्योतिष के अनुसार तो वैदिक ज्योतिष शास्त्र में देवगुरु बृहस्पति को शिक्षा के साथ साथ करियर का कारक ग्रह भी माना जाता है। माना जाता है कि अगर किसी व्यक्ति की कुंडली में गुरु ग्रह की स्थिति अच्छी है तो व्यक्ति का करियर शानदार रहता है। सिर्फ गुरु ही नहीं, गुरु के अलावा शनि और बुध का प्रभाव भी करियर के क्षेत्र में देखने को मिलता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें, वर्ष 2024 शनि का ही साल माना जा रहा है। ऐसे में चलिए जान लेते हैं मेष से लेकर मीन राशि के जातकों को करियर के संदर्भ में किस तरह के परिणाम मिलने वाले हैं। मेष राशि, साल 2024 करियर के लिहाज से शानदार रहने वाला है। कार्यक्षेत्र में आपको बदलाव दिखेंगे और यह बदलाव आपके लिए अनुकूल साबित होंगे। इस साल आपके करियर में स्थिरता भी आएगी। आप कार्यक्षेत्र में शानदार प्रदर्शन करेंगे और बॉस के फेवरेट बनेंगे। इस राशि के जो जातक अपनी नौकरी बदलने का विचार कर रहे हैं उनके लिए अगस्त का महीना अनुकूल रहने वाला है। सलाह दी जाती है कि जितना हो सके ऑफिस पॉलिटिक्स से दूर रहें। नवंबर और दिसंबर के महीने में आपके करियर को नई ऊंचाई मिलेगी। नया व्यवसाय शुरू करना चाहते हैं तो अप्रैल से सितंबर के बीच शुरू कर सकते हैं। वृषभ राशि, वृषभ राशि के जातकों के लिए साल 2024 सुखद और आशाजनक रहने वाला है। शनि देव करियर में सफलता प्रदान करेंगे, साथ ही आप कड़ी मेहनत करते भी नजर आएंगे। आपके काम के प्रशंसा होगी और आपके बॉस भी आपके काम से खुश रहेंगे, जिनके दम पर आपको पदोन्नति और वेतन वृद्धि भी मिल सकती है। नौकरी में उन्नति के लिए मार्च से अप्रैल और फिर दिसंबर का समय शानदार रहेगा। सलाह दी जाती है कि किसी की बातों में आकर कटु वचन ना बोलें और किसी के बहकावे में ना आएं। मिथुन राशि, मिथुन राशि के जातकों को इस साल बेहद ही सोच समझकर चलने की सलाह दी जाती है।
कोई भी शॉर्टकट ना ले वरना आपको भारी नुकसान उठाना पड़ सकता है। आप काम आसानी और जल्दी करने में कामयाब रहेंगे। आपके काम की हर तरफ़ चर्चा होगी। मिथुन राशि के जातकों को प्रमोशन और वेतन वृद्धि दोनों ही प्राप्त हो सकती है। इस साल काम में आपकी व्यस्तता ज़्यादा रहेगी। यही व्यस्तता आपको नई सफलता भी दिलाएगी। सात मार्च से 31 मार्च और फिर 18 सितंबर से 13 अक्टूबर के बीच आपको कोई नई नौकरी का मौका मिल सकता है या फिर अगर आप नौकरी बदलना चाहते हैं तो यह अवधि आपके लिए शानदार साबित हो सकती है। कर्क राशि। कर्क राशि के जातकों के लिए करियर के लिहाज से यह साल अनुकूल रहने वाला है। सूर्य और मंगल आपके छठे भाव में रहेंगे, जिससे आपको नौकरी में शानदार अवसर प्राप्त होंगे। वरिष्ठ अधिकारियों और सहकर्मियों से आपका रिश्ता मज़बूत और बेहतर बनेगा। आपकी प्रशंसा होगी। आपको अपने सहकर्मियों का साथ और सहयोग भी मिलेगा। कुल मिलाकर आप इस साल करियर के लिहाज से काफ़ी संतुष्ट रहने वाले हैं। 23 अप्रैल से 1 जून के बीच का समय आपके लिए विशेष महत्वपूर्ण रहेगा। इस दौरान नौकरी में कोई बड़ा बदलाव आने की संभावना है। महत्वपूर्ण जानकारी, वैदिक ज्योतिष के अनुसार जब भी किसी व्यक्ति के करियर को देखना या समझना हो तो उनकी जन्म कुंडली में शनि की दशा और स्थिति को देखा जाता है। कुंडली में शनि की चाल और स्थिति व्यक्ति के कार्य करने की क्षमता के बारे में सटीक जानकारी देती है और इसी से करियर में ऊंचाइयाँ और गिरावट दोनों का आकलन किया जाता है। इसके अलावा कुंडली का दसवां भाव उसका शासक और उसमें मौजूद ग्रह भी करियर के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। सिंह राशि। सिंह राशि के जातकों के लिए वर्ष 2024 सामान्य से बेहतर रहेगा। आप जीतोड़ मेहनत करेंगे और आपको इसका फल भी मिलेगा। इस साल आपकी नौकरी में बदलाव और ट्रांसफ़र के योग भी बन रहे हैं और यह बदलाव आपके लिए अनुकूल साबित होंगे। सरकारी क्षेत्र से जुड़े इस राशि के जातकों का तबादला हो सकता है। एक जून से 12 जुलाई और फिर 26 अगस्त तक आपको नौकरी में कोई नया अवसर मिलने की संभावना है। हालाँकि 31 जुलाई से 25 अगस्त तक का समय थोड़ा चुनौतीपूर्ण रहने वाला है। इसके प्रति सचेत रहें। कन्या राशि। इस साल करियर के लिहाज से आपको अच्छे बदलाव मिलेंगे। आपकी मेहनत रंग लाएगी। वरिष्ठों को आपका काम नज़र आएगा, जिसके दम पर आप अच्छी पदोन्नति प्राप्त कर सकते हैं। हालाँकि मार्च अप्रैल के बीच का समय थोड़ा चुनौतीपूर्ण रहने वाला है। आप किसी ऑफ़िस पॉलिटिक्स में फंस सकते हैं। अप्रैल से मई का समय आपके लिए शानदार रहेगा। हालाँकि जून में आपको दोबारा सावधानी बरतने की सलाह दी जा रही है। तुला राशि। तुला राशि के जातकों को इस साल ढेरों अवसर प्राप्त होने की संभावना है। सूर्य और मंगल साल की शुरुआत में तीसरे भाव में रहेंगे और राहु का प्रभाव भी आपके जीवन पर देखने को मिलेगा, जिससे आप हर चुनौती का सामना सफलता से करेंगे और आपकी मेहनत को पहचान मिलेगी।
बॉस और वरिष्ठ अधिकारी आपके काम की प्रशंसा करेंगे। हालाँकि मार्च और अप्रैल के महीने में कुछ उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। मई और जून के महीने में आपको अपने विरोधी और शत्रुओं से सावधान रहने की सलाह दी जा रही है। हालाँकि इसके बाद अगस्त से दिसंबर का समय आपके लिए बेहद ही अनुकूल रहेगा। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के जातकों को इस साल कई नए बेहतर और अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। आपको अपार लाभ भी मिलेगा। अगर आप नई नौकरी के लिए प्रयास कर रहे हैं या नौकरी बदलना चाहते हैं तो आपको इसमें सफलता मिलेगी। अगस्त से अक्टूबर के बीच नौकरी में पदोन्नति के योग बनेंगे। इस राशि के जो जातक सरकारी नौकरी के लिए प्रयास कर रहे हैं, उन्हें भी सफलता मिल सकती है। करियर में सफलता के लिए अवश्य अपनाएँ यह उपाय। उबले हुए चावल कौवे को खिलाएँ। रोजाना 31 बार गायत्री मंत्र और महामृत्युंजय मंत्र का जाप करें। रोज सुबह उठकर स्नान करें और उसके बाद सूर्य देव को अर्घ्य अर्पित करें। इसके अलावा आप विघ्न विनाशक भगवान गणेश के बीज मंत्र का भी जप कर सकते हैं। इससे भी आपको अनुकूल परिणाम प्राप्त होंगे। धनु राशि। धनु राशि के जातकों को इस साल मिश्रित परिणाम प्राप्त होंगे। आप अपनी नौकरी में थोड़ा नाखुश महसूस कर सकते हैं, काम से आपका मन भटक सकता है और काम का दबाव भी आपके ऊपर बना रहने वाला है। हालाँकि सितंबर का महीना आपके लिए काफी शानदार रहने वाला है। इस दौरान आपको कोई बड़ा पद मिल सकता है जिससे आपको लाभ भी मिलेगा। मकर राशि। मकर राशि के जातकों के लिए यह साल शानदार रहेगा। आपको नौकरी में अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे, कठिन मेहनत रंग लाएगी, आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा जिसका सीधा असर आपकी नौकरी पर देखने को मिलेगा। काम में चुनौतियाँ तो आएँगी लेकिन आप उनसे विजय पा लेंगे। आपकी काबिलियत कार्यक्षेत्र में आपको नई पहचान दिलाएगी। नवंबर के महीने में आपको कोई प्रमोशन मिल सकता है, साथ ही वेतन वृद्धि की भी उच्च संभावना बन रही है। अप्रैल और अगस्त के महीने में आपके स्थानांतरण की योग बनेंगे। कुंभ राशि। कुंभ राशि के जातकों के लिए यह साल अनुकूल रहेगा। कार्यक्षेत्र में आपको अपने वरिष्ठों सहकर्मियों का साथ मिलेगा, आप अपनी नौकरी में बढ़ चढ़कर योगदान देंगे और आप सफलता भी प्राप्त करेंगे। हालाँकि फरवरी और मार्च के बीच आपका काम काफी बढ़ने वाला है और काम के सिलसिले में इस दौरान आपको कोई विदेश यात्रा भी करनी पड़ सकती है। जनवरी के महीने में पदोन्नति मिलने की संभावना के साथ साथ जुलाई से अगस्त के बीच काम में बढ़ोतरी के संकेत भी मिल रहे हैं और अगस्त से अक्टूबर के बीच आप नौकरी में बदलाव की उम्मीद लगा सकते हैं।
मीन राशि। मीन राशि के जातकों के लिए भी यह साल अनुकूल रहने वाला है। इस साल आपके करियर में अपार सफलता मिलेगी। आपको इस दौरान कोई बड़ा पद प्राप्त हो सकता है। कार्य क्षेत्र में अपनी अलग पहचान बनाने में कामयाब होंगे, लोग आपके काम की तारीफ़ करेंगे। आपके वरिष्ठ अधिकारी आपसे संतुष्ट नज़र आएँगे। मार्च से अप्रैल का समय काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। इस दौरान आप विदेश जा सकते हैं जिससे आपको लाभ मिलेगा। अक्टूबर से दिसंबर तक विशेष रूप से सावधान रहें। इस दौरान किसी भी तरह के ऑफ़िस पॉलिटिक्स का हिस्सा ना बने।